Students, electriccurrentinconductors का क्वेश्चन नंबर 11 hcverma का हम डिस्कस कर रहे हैं। क्या कहता है क्वेश्चन में? A copper wire of radius 0.1 mm and resistance 1 kilo ohm is connected across a power supply of 20 volt. How many electrons are transferred per second between the supply and the wire at one end? And B part में पूछा है write down the current density in the wire. तो पहले हम इसका फर्स्ट पार्ट कर लेते हैं और जो चीज़ें हमें गिवन हैं वो चीज़ें लिख लेते हैं। रेडियस हमें दे रखी है बच्चों 0.1 mm। एम एम को अगर मैं मीटर में बनाऊं तो माइनस का 3 मुझे करना पड़ेगा मीटर में। रेजिस्टेंस बच्चों हमें यहाँ से दे रखा 1 किलो, तो 1 किलो का मतलब 1000 ओम हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद वोल्टेज हमें दे रखी है बच्चों 20 वोल्ट, ठीक है। तो पहले फर्स्ट पार्ट हम निकाल लेते हैं, हाउ मैनी इलेक्ट्रॉन्स के लिए मुझे करंट निकालना पड़ेगा। तो देखो जो करंट है आई, वो किसके इक्वल होता है, वी बाई आर के इक्वल होता है। तो वी हमें दे रखा है बच्चों 20 और आर की वैल्यू हमें दे रखी है 1000, तो ये कैंसिल आउट होगा, यानी 2 into ten raise to power minus के टू एम्पियर मेरा करंट आ जाएगा। एज जो करंट होता है वो चार्ज अपॉन टाइम के इक्वल होता है, और चार्ज क्या होता है बच्चों, एन ई, टाइम एक सेकंड में पूछ रहा है हमसे। तो हमसे पूछ रहा है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन अगर मैं निकालूं तो करंट बाई ई इसकी वैल्यू होगी। अब करंट कितना है, 2 into ten raise to power minus के टू। चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन की वैल्यू कितनी होती है, 1.6 टेन रेज टू पावर माइनस के नाइनटीन कुलाम। तो यहाँ से हम एन की वैल्यू निकाल सकते हैं, ये ना 2 से अगर मैं नीचे डिवाइड करूँ तो कितना बचेगा, अगर 2 से हम नीचे डिवाइड करेंगे तो 1 बाई ज़ीरो पॉइंट एट, ये पावर हमारे पास ऊपर जाएगी तो ten is to power seventeen बचेगा, इज इक्वल्स टू, इससे हम अगर ऊपर 1 को कट करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा 1.25 into ten is to power seventeen number of electron हो गए। अब हम इसके बी पार्ट की तरफ चलते हैं बच्चों। क्या पूछ रहा है बी पार्ट में, current density पूछ रहा है। तो current density को मैं जी से डिनोट कर रहा हूँ और उसकी वैल्यू क्या होती है, करंट अपॉन एरिया। तो करंट हमारे पास कितना आया, 2 into ten is to power minus के टू आया। एरिया हम निकालेंगे पाई आर स्क्वेयर करके, तो आर कितना है ये, इसका स्क्वेयर अगर मैं करूँगा, देखो इसको मैं सीधा सीधा ten is to power minus के फोर भी लिख सकता हूँ और माइनस फोर का स्क्वेयर करूँगा तो माइनस के एट आ जाएगा। तो ये आ जाएगा 2 बाई पाई की वैल्यू कितनी होती है 3.14 और टेन इज टू पावर सिक्स यहाँ से आ जाएगा हमारे पास।
अगर मैं इससे इसको कट करता हूँ तो ये आएगा zero point six three seven ten raise to power six, और हम इसको क्या लिख सकते हैं, जी, अ, six point three seven ten raise to power five ampere per metre square. ये हमारा इसका आंसर आ जाएगा।